नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका जी के लास्ट पॉइंट में दोस्तो आज हम बात करेंगे IPL यानि की इंडियन प्रिमेर लीग जो की पहले भारत में होना था अब इसका योजन UAE देश में होगा यानि की युनाइटिड अरब अमिराद देश में इसका योजन होगा दोस्तो IPL very important topic है लगबग हर exam में इसे related question पूछे जाते हैं दोस्तो जो जो question आपके exam के लिए बन सकते हैं वो सभी मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ इसलिए दोस्तो वीडियो को पूरा देखे तता यह दि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेयर जरूर करें तता हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी सभी latest वीडियो की सारी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सकें तो दोस्तो चल 2020 का आयोजन किस देश में होगा सही अन्सवर है ओप्शन C UAE दोस्तो UAE का फुल्फ वोम होता है United Arab अमिरात जिसे हिंदी में सेयुक्त अरब अमिरात भी बोलते हैं दोस्तो पहले IPL का आयोजन भारत में होना था लेकिन क्रोना संकर्मन के करण इसकी डेट को आगे बढ़ा है very important question है जरूर याद रखें next IPL 2020 का sponsor कौन है सही अन्सवर है option D dream 11 दोस्तो dream 11 जो है वो IPL 2020 को sponsor करेगी दोस्तो dream 11 से पहले IPL की sponsorship वीवो के पास थी 2020 की sponsorship भी वीवो के पास ही थी लेकिन चीन के साथ विवाद बढ़ने के कारण वीवो को बाहर कर दिया गया है अब इसकी sponsor dream 11 बनी है दोस्तो ये भी आपको याद रखना है next question 2020 में IPL का कौन सा संस्क्रम आयोजित होगा सैंस्वर ओप्शन बी तेरवा संस्क्रम दोस्तो आईपेल 2020 में IPL का तेरवा संस्क्रम खेला जाएगा का पर खेला जाएगा UAE देश में next question dream 11 कंपनी को IPL 2020 का टाइटल स्पोंसर कितने रुपे में मिला है सैंस्वर ओप्शन बी दोस्तो बाइस क्रोड दोस्तो आईपेल 2020 की बोली में dream 11 ने सबसे जादा 222 क्रोड की बोली लगा कर IPL 2020 की sponsorship अपने नाम की है next question dream 11 से पहले IPL की sponsorship किसके पास थी दोस्तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि पहले IPL की sponsor Vivo company थी लेकिन चाहिने से विवाद होने पर Vivo को हटा दिया गया है तो दोस्तो इसका सैंस्वर हो जाएगा option B Vivo next question IPL 2020 के match कब से कब तक होंगे सैंस्वर option A 19 सितंबर से 10 नुवंबर 2020 दोस्तो आइपेल के जो match होंगे वे 19 सितंबर से 10 नुवंबर तक UAE में खेले जाएंगे यानि कि पहला match जो होगा वे 19 सितंबर को खेला जाएगा तता last match जो final match होगा वे 10 नुवंबर को खेला जाएगा next question IPL का पूरा नाम क्या है option B Indian Premier League Indian Premier League जो है वे IPL क्या full form होता है next question IPL 2020 में कितनी टीमें हिस्सा ले रही है science वरा option C art next question dream 11 किस तरह की company है science वरा option C online gaming platform next question IPL को कोन आयो जित करता है science वरा option A b c c i दोस्तों IPL को भारतिय किर्केट संस्था B c c i आयोजित करती है b c c i का full form होता है board of control for cricket in India मतलब भारत में जो भी किर्केट मैच होती है उसे b c c i regulate करती है IPL को भी b c c i ही regulate करती है next question दोस्तों बात b c c i की हो रही है तो हमारा next question भी b c c i से ही related है b c c i की स्थापना कब हुई थी science वरा option B 1928 दोस्तों 1928 में b c c i की स्थापना हुई थी next question b c c i के अध्रक्स कोन है science वरा option B सोरव गांगोली दोस्तों सोरव गांगोली जो भात्यकिर के टीम के कप्तान और एक great batsman भी रह चुके है वे अब b c c i के अध्रक्स है next question b c c i के secretary यानि की सचीव कोन है option c जैसा दोस्तों जैसा जो भारतिय गरह मंत्री अमित्षा के पुत्तर है वे वरत्मान में b c c i के secretary यानि की सचीव है next question b c c i का मुख्यालय का स्थित है science वरा option B Mumbai दोस्तों b c c i का मुख्यालय बुंबई मराष्टर में स्थित है next question u a e किस मादीब में स्थित है science वरा option b next question 2008 final match का हुआ था दोस्तों IPL का जो 2008 में final match हुआ था वो कहां पर हुआ था science वरा option C Mumbai दोस्तों IPL 2008 का final match बुंबई में खेला गया था जिसमें रजस्थान रोइल्स टीम ने चन्नी सुपर किंग को हरा कर ये खिताब अपने नाम किया था दोस्तों 2008 में ही IPL का RMB वाता आपको इसे भी याद रखना है next question IPL में purple cap क्यूं दिया जाता है science वरा option B सरवाधिक विकेट लेने पर दोस्तों पूरी सीरीज में जो जो भी गेंदबाद सबसे ज़्यादा विकेट लेता है उसको purple cap दिया जाता है next question IPL में orange cap क्यूं दिया जाता है science वरा option C सरवाधिक रण बनाने पर दोस्तों जो बेट्समें पूरी सीरीज में सबसे ज़्यादा रण बनाता है उसे orange cap दिया जाता है next question IPL सबसे अधिक बार कौन सी टीम जीती है science वरा option B Mumbai Indians दोस्तों IPL की टोफी सबसे ज़्यादा बार Mumbai Indians टीम ने जीती है कितनी बार जीती है 4 बार दोस्तों ये detail 2019 तक की है next IPL टीम दिल्ली डेर डेविल्स का नया नाम क्या हो गया है science वरा option C दिल्ली कैपिटल next Mumbai Indian टीम के मालिक कौन है science वरा option A Mukesh Ammani next Chennai सूपर किंग के मालिक कौन है science वरा option C and Srinivasan next Dream 11 के ब्रांड अमेजडर कौन है science वरा option A मेहंदर सिंग धोनी next IPL में 100 मैज जीतने वाले कप्तान कौन बने है science वरा option A मेहंदर सिंग धोनी next IPL में 300 चक्के लगाने वाला पहला बल्लेबाज कौन बना है सही अन्सवर है option B Chris Gale next IPL 2019 तक सबसे ज़्यादा रन किस खिलाडी ने बनाए है सही अन्सवर है option C Virat Koli दोस्तों Virat Koli ने अब तक IPL में सबसे ज़्यादा रन बनाए है next IPL 2019 तक सबसे ज़्यादा विकेट किस खिलाडी ने लिये है सही अन्सवर है option B लशित मलिंगा दोस्तों स्री लंका के गेंदबाज लशित मलिंगा ने IPL 2019 तक सबसे ज़्यादा विकेट अपने नाम किये है next IPL में 100 मैज जीतने वाली पहली टीम कोन सी बनी है सही अन्सवर है option C मुंबई इंडियन नेक्स्ट ड्रीम 11 का मुख्याले कहां पर है दोस्तों ड्रीम 11 जो IPL को स्पोंसर करेगी उसका मुख्याले कहां पर है सही अन्सवर है option B मुंबई दोस्तों आज का very important और last question है ड्रीम 11 के संस्थापक कोन है दोस्तों सही अन्सवर है option C उपरूग दोनों हरस जैन और बावित सेट दोस्तों ये थे IPLs related most important question उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयोगी यदि वीडियो पसंद आयोगी तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करे तता अपने दोस्तों को जरूर शेयर करे तता हमारी आने वाले सभी वीडियो की सबसे पहले notification के लिए हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करे